sports से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी Update के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
नमस्कार, गुड मॉर्निंग। मैं हूं विक्रांत गुप्ता लंदन से। और आप जानते हैं कि World Cup में अब बरसात का साया आ गया है। अभी भी देखिए लंदन में सुबह सुबह बरसात हो रही है और कल पूरा दिन बरसात हुई है, न सिर्फ लंदन में बल्कि इंग्लैंड के बाकी उन शहरों में भी जहां पर World Cup खेला जाएगा। वेस्ट इंडीज और साउथ अफ्रीका का मैच धुल गया और अब इम्कानात ये हैं, चांसेस ये हैं कि भारत और New Zealand का मैच भी धुल सकता है। हालांकि इस मैच में दो दिन का वक्त है, लेकिन नॉटिंघम में जहां पर यह मैच खेला जाना है वहां पर भी बरसात हो रही है और मैच वाले दिन भी बरसात की फोरकास्ट है। आज वैसे भारत की टीम प्रैक्टिस के लिए जाएगी, अगर प्रैक्टिस मुमकिन होगी ट्रेंट ब्रिज मैदान में, लेकिन जो हालात हैं वो ज़्यादा अच्छे नहीं लगते। दूसरी खबर यह है कि Shikhar Dhawan, जिनको अंगूठे पर गेंद लगी थी, उन्होंने man of the match award लेते वक्त भी कहा था कि मैं कोशिश करूंगा अगले मैच में फिट हो जाऊं। उनको स्कैन के लिए भेजा गया है और उम्मीद है कि स्कैन का रिजल्ट जो आज आएगा वो ठीक हो और Shikhar Dhawan इस मुकाबले में खेलें, क्योंकि भारत जानता है कि दो मैच जीतने के बाद वो New Zealand को हल्के में ले नहीं सकते। सुनील गावस्कर कहते हैं कि भारत तो अच्छा खेल रहा है, गेंदबाजी और बैटिंग दोनों चल रही है, लेकिन ये World Cup है क्योंकि आपको हर बार एक अलग मैदान में जाकर अलग टीम के सामने खेलना है। वो ये भी कहते हैं कि New Zealand की टीम ने भारत को अभ्यास मैच में हराया था, तो भारत को इस मैच में सावधानी बरतनी होगी।
एक संतुलित टीम दिखाई दे रही है। बल्लेबाजी में बड़ी ताकतवान बल्लेबाजी है, लाइनअप है, नंबर सात तक बल्लेबाजी, मतलब भुवनेश्वर कुमार नंबर सात या आठ पर बल्लेबाजी करने आएंगे, उनके पास वो काबिलियत है रन बनाने की और तेज़ी से रन बनाने की। बॉलिंग में देखिए न्यू बॉल अटैक बहुत अच्छा न्यू बॉल अटैक है। उसके बाद में दो स्पिनर्स है जो बीच के जो ओवर्स होते हैं उसमें सिर्फ रन ही नहीं रोकते पर विकटें भी लेते और आखिरकार बुमराह और भुवनेश्वर कुमार अपना काम कर लेते हैं, जहाँ पे अगर विकटें लेनी है और रन रोकने वो भी कर लेते हैं। तो एक संतुलित टीम है, फील्डिंग भी बहुत अच्छी थी, टीम की फील्डिंग भी बहुत अच्छी है। तो हाँ, इस, इसकी वजह से सारी जो मतलब बाकी के जो टीमें देख रही है, भारतीय टीम का जो प्रदर्शन देख रही है पिछले दो मैचेस में, उससे वो भी अब सावधान हो रही है कि बोल रहे कि भाई हमें क्या करना है कि इस टीम को रोका जाए, इस टीम की बल्लेबाजी को रोका जाए, इस टीम के खिलाफ कैसे रन बनाया जाए। ये सारी सोच अब अब से शुरू हो गई होगी।
YouTube पर जाएं, स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें, क्योंकि World Cup की तमाम खबरें, रिपोर्ट्स, विश्लेषण वो आपको मिलते हैं स्पोर्ट्स तक पर। और स्पोर्ट्स तक के जरिए आप सवाल भेज सकते हैं मुझे, मेरे ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी भेज सकते हैं आस्क स्पोर्ट्स तक हैशटैग के साथ, और स्पोर्ट्स तक पर आपके सवाल इसी तरह से लिए जाते हैं।